आपका सबसे बड़ा सत्रू और आपका सबसे बड़ा मित्र कौन है पता है आपको आपका सबसे बड़ा सत्रू है आपकी बुरी आदते और आपके आज़ पास रहने वाले बुरे लोग जो आपको गलत रास्ते पर ले जाते हैं आपकी बुरी आदते आपकी सबसे बड़े सत्रू है कोई दूसरा व्यत्ति आपको उतना नुकसान नहीं पहुंचाता है जितनी आपकी बुरी आदते आपको नुकसान पहुंचाती है इन बुरी आदतों को छोड़ दो और बुरे लोगों को छोड़ दो आप बहुत उपर पहुँच जाओगे भगवान से क्रिष्ण गृता में कहते हैं कि दुर्योधन की सबसे बड़ी बुरी आदिते दो थी एक तो उसमें गमंड बहुत था और एक उसमें लालच था यही गमंड यही लालच दुर्योधन को मोत के गाट उतारा दुर्योधन के पास सब कुछ था लेकिन गमंड था कि मेरे पास पितामा विस्म है मेरे पास गुरू द्रोन है मेरे पास गुरू कृपाचार्य है मेरे पास कर्ण है मेरे पास अस्व थामा है मुझे कौन हरा सकता है और दुर्योदन को लालच था वो आपने बाई पाड़ों को एक सुई की नोग जितनी जगह भी नहीं देना चाहता था और उसके आसपास बुरे लोग थे मामा सकुनी सबसे बड़ा बुरा व्यक्ति था उसके साथ में इसी वज़े से दुर्योदन को मौत के रिकाट दरना पड़ा और दुर्योदन का अंत हुआ तो अगर आप में भी कुछ बुरी आदते हैं जैसे लालच है गमंड है दोका देने की नियत है आलस है कुछ नया नहीं सीखने की आदत है तो इसको दूर कर ले ना यह आप के सबसे बड़ी सत्रू हैं जब तक आप इनसे दूर नहीं होंगे ना आप कभी आगे नहीं बढ़ पाओ और आपका सबसे अच्छा मित्र को ने पता है आपको सब लोग आपका साथ छोड़ देंगे लेकिन यह आपको साथ कभी नहीं छोड़ेगा और वो है आपका आत्मोविश्वास आपका सबसे बड़ा मित्र आत्मोविश्वास है यह होगा ना तो आप कितनी ही बड़ी मुश्किन होगी संकट से संकट होगा आपके उपर फिर आप उस संकट से निकल जाओगे कहते हैं ना की गीता में जब अर्जुन के पास सब कुछ होता है लेकिन आत्म इस्वास नहीं होता है वो युद्ध में अपने सगे समंध्यों को देखकर वावुक हो जाता है अपने अस्त्र सस्त्र नीचे रख देता है और बगवान सी को कहता है यह प्रभू मेरा मार्ग दर्शन को तो उस वक्त अर्जुन का आत्म इस्वास खत्म हो चुका है तो बगवान सी कृष्ण उसको आत्म इस्वास देते हैं और वो फिर उसी आत्म इस्वास से युद्ध जीत लेता है तो कभी-कभी ऐसी कंडिशन आती है जब इसकी तो आपका सबसे बड़ा मित्र आपका आत्म इस्वास सबसे बड़ा सत्रू आपकी बुरी आदते हैं और आपके आस पास रहने वाले बूरे लोग है इंसे हमें साहीं दूर हो जाना